हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल GYAN GANGA HINDI में। और हम लोग पढ़ रहे हैं सक्षमता परीक्षा के संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। जैसे कि आपको जानकारी होगा कि सक्षमता परीक्षा के लिए सरकार के द्वारा बी एस ई बी को जिम्मा दिया गया है, यानी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो है सक्षमता परीक्षा नियोजित शिक्षकों का लेने वाली है। तो आइए बिना देर किए जो है हम इससे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज का क्या प्रश्न होने वाला है। आज भी जो है हमने तीन सेट रखा है, जिसमें पहला भूगोल, नेक्स्ट इतिहास और फिर पॉलिटी का क्वेश्चन होने वाले हैं। तो आइए एक एक करके सभी प्रश्नों को हम लोग देखते हैं और जानते हैं इसके क्या उत्तर हो सकते हैं। पहला है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े कहलाते हैं। क्या ये उपग्रह कहलाते हैं, ग्रह कहलाते हैं, सूर्य कहलाते हैं या उल्कापिंड कहलाते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उल्कापिंड, क्योंकि उपग्रह जो होते हैं ये ग्रहों के चक्कर लगाते हैं और ग्रह जो है वो सूर्य के चक्कर लगाते हैं। तो ये छोटे छोटे जो पिंड होते हैं उन्हें उल्का पिंड कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। पृथ्वी को सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में कितने दिन लगते हैं? तो 360, 365, 366 और 30। तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? नेक्स्ट है कि अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? कल्पना चावला, राकेश शर्मा, किरण बेदी या रजिया सुल्तान? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कल्पना चावला। इसके अलावा चंद्रमा पर पहुँचने वाले पहले भारतीय थे वो थे राकेश शर्मा। इसके अलावा किरण बेदी जो है पहली आईपी महिला आईपीएस थी और वहीं रजिया सुल्तान जो थी पहला मुस्लिम शासिका थी। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग, क्या होने वाला है देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि पानी का संकरा भाग जो दो बड़ी दो बड़ी जलराशि जैसे समुद्रों और महासागरों को एक दूसरे से जोड़ती है, स्थल संधि, जल संधि, ब्लॉक संधि या व्यंजन संधि? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जल संधि। और वहीं दो अगर स्थलों को जोड़ रहा हो तो वो हो जाएगा स्थल संधि। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट है कि भारत के पश्चिम में है हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अरब सागर या इनमें से कोई नहीं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी मैप होता है तो उसके सबसे ऊपर उत्तर होता है, नीचे दक्षिण होता है और जो बाएँ साइड होता है वो पश्चिम होता है और दाहिने साइड जो है पूरब होता है। तो अगर हम देखते हैं पश्चिम की तरफ तो पश्चिम की तरफ जो है अरब सागर होता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अरब सागर। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या आने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा से पूरब जाने पर दिन रात में परिवर्तन होता है, एक तिथि घटा दी जाती है, एक तिथि बढ़ा दी जाती है या तिथि में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कि अगर हम पूरब की तरफ जाते हैं तो एक तिथि घटा दिया जाता है, अगर वहीं अगर हम पश्चिम की तरफ जाते हैं तो एक तिथि जो है बढ़ा दी जाती है। यहाँ आप देख सकते हैं मैप के थ्रू जो है बताया गया है। यहाँ अगर आप देख रहे हैं पूरब की तरफ जा रहे हैं, जैसा कि बताया गया कि दाहिने तरफ पूरब होता है तो पूरब की तरफ जाते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं संडे दिया गया है। वहीं अगर पश्चिम की तरफ जा रहे हैं तो मंडे दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? नेक्स्ट प्रश्न है कि धान के फसल के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त है?
काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, कैवाल मिट्टी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कैवाल मिट्टी। कैवाल मिट्टी जो है इसको बोला जाता है चिकनी मिट्टी। चिकनी मिट्टी को ही कैवाल मिट्टी बोला जाता है। चिकनी मिट्टी में जो है धान की फसल अच्छी होती है। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या आने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि संसार का छत किसे कहा जाता है? पामीर का पठार, तिब्बत का पठार, दक्कन का पठार या अरावली का पठार? तो पामीर का पठार जो है उसे संसार का छत कहा जाता है। वहीं विश्व की सबसे बड़ी छत पठार जो है वो पामीर के पठार को कहा जाता है। दक्कन और दक्कन का जो पठार है वो भारत के में पड़ता है। इसी तरह अरावली का जो पठार है वो सबसे प्राचीन पठार की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या आने वाला है। बराबर की पहाड़ियाँ कहाँ है? बिहार, झारखंड, उत्तराखंड या शिमला? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बिहार। पहाड़ियाँ देखिए उनको बोलते हैं जो पहाड़ से छोटे होते हैं, यानी जो पहाड़ से छोटे होते हैं उन्हें पहाड़ियाँ कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या आने वाला है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन प्राचीन पठार है? अरावली, हिमालय, शिवालिक या सभी? तो अभी हम लोगों ने पढ़ा अरावली जो है इसमें से प्राचीन पठार है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है। अब हमारा इतिहास का सेशन शुरू होता है। इसमें पहला प्रश्न है कि अंग्रेजों के साथ सबसे पहले आर्थिक सहायक संधि को स्वीकार किया, यानी किसने जो है आर्थिक सहायक संधि को स्वीकार किया? सिराजुद्दौला और शाह आलम ने, औरंगजेब ने, बाबर ने या हुमायूं ने? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सिराजुद्दौला और शाह आलम ने। बक्सर की लड़ाई के बाद जो है उन्होंने ये स्वीकार किया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है। इनमें से कौन नकदी फसल नहीं है? नील, अफीम, तंबाकू या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये सभी जो है नकदी फसल है और यहाँ पूछा गया है नहीं, तो सही जवाब हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिकू किसे कहा जाता था? अंग्रेज को, महाजन को, गैर आदिवासी को या आदिवासी को? तो इसका सही जवाब हो जाएगा गैर आदिवासी। जो बाहर के लोग थे उनको जो है वे लोग दिकू कहा करते थे। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है। नेक्स्ट है कि ताना भगत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? बिरसा मुंडा, जतरा भगत, रानी अहिल्याबाई या सिद्धू और कान्हू? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जतरा भगत, क्योंकि बिरसा मुंडा के द्वारा जो है मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किया गया, वहीं सिद्धू कान्हू के द्वारा जो है संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अठारहवीं शताब्दी में भारत के प्रमुख उद्योग निम्नलिखित में से कौन था? वस्त्र उद्योग, कोयला उद्योग, जूट उद्योग या लौह उद्योग? तो इसका सही जवाब हो जाएगा वस्त्र उद्योग। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या आने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है मंगल पांडे किस छावनी के युवा सिपाही थे? तो दानापुर, लखनऊ, मेरठ और कानपुर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मेरठ। मेरठ के जो है ये छावनी के जो है सिपाही थे और ऐसा माना जाता है कि इन्होंने जो है पहली बार जो है सैनिक विद्रोह किया था और उसे भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की? Macaulay, William Jones, Cornwallis, Warren Hasting. तो इसका सही जवाब हो जाएगा विलियम जोन्स ने। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है देखते हैं। पेरियार के द्वारा कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया? आत्म सुधार सम्मान आंदोलन, जाति सुधार आंदोलन, धर्म सुधार आंदोलन या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आत्मसम्मान आंदोलन जो है पेरियार के द्वारा शुरू किया गया। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? किनके प्रयासों से अंग्रेजों ने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में कानून बनाकर सती प्रथा का अंत कर दिया? क्या ईश्वरचंद्र विद्यासागर थे, राजा राम मोहन राय थे, स्वामी विवेकानंद थे या गांधी जी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन के प्रयास से ही जो है सती प्रथा का जो है अंत हुआ भारत में। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि बरेली और जमालपुर निम्न में से किस प्रकार के शहर थे? प्रेसिडेंसी शहर, औद्योगिक शहर, रेलवे शहर या इनमें से कोई नहीं? तो ये दोनों जो थे रेलवे शहर के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? तो नेक्स्ट प्रश्न जो है हमारा पॉलिटी से संबंधित है और इसमें पहला प्रश्न है कि भारत में वित्तीय वर्ष होता है एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक, एक जुलाई से तीस जून तक, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक और एक सितंबर से तीस अगस्त तक। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि संविधान सभा के निर्माण में कुल कितने सदस्य थे? यानी भारत में जब संविधान लिखा जा रहा था तो संविधान सभा में कितने सदस्य थे? दो सौ निन्यानवे, तीन सौ, दो सौ, दो सौ आठ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दो सौ निन्यानवे सदस्य थे। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या होने वाला है? नेक्स्ट प्रश्न है कि सबसे लंबा लिखित संविधान कौन से देश का है? America, France, Ireland, Bharat. तो सबसे लंबा संविधान जो है वो भारत का है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या होने वाला है कि भारत में प्रथम आम चुनाव आयोजित किया गया था, यानी 1950 में, इक्यावन में, बावन या तिरपन में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ बावन ईस्वी में जो है भारत में पहली बार आम चुनाव हुए थे। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, संविधान सभा के लिए संवैधानिक सलाहकार कौन थे? C S Mukherjee, B R Ambedkar, B N Rao या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसका सही जवाब हो जाएगा B N Rao. B N Rao जो थे संविधान सभा के लिए संवैधानिक सलाहकार के रूप में रखे गए थे। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं ये जो हमारा एक सेट था वो समाप्त हुआ। अगर आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में तो शेयर जरूर ही करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन के साथ। तब तक आप पढ़ते रहे, सीखते रहे, देखते रहे। धन्यवाद।